आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने ओपो फोन में वोईस टाइपिंग कैसे करें या फिर अपने ओपो फोन में बोल कर टाइपिंग कैसे करें तो यहाँ पे इसके लिए आप अपने फोन में पेले स्टोर उपन करिए उसके बाद उपर सर्च बार पे किलिक करिए और यहाँ पर जी बोड सर्च करिए और चेक करिए अगर आपके फोन में जी बोड यहाँ पर डाउनलोड नहीं है तो इसे अपने फोन में डाउनलोड करिए वैसे जादतर फोन में यह पहले से download होता है बट अगर आपके phone में download नहीं है तो इसे download करिए हमारे phone में ये पहले से download है तो यहां से हम बहार आएंगे अब उसके बाद यहां पर अपने phone की settings open करिए और phone की settings open करने के बाद नीचे आये नीचे आने पर यहां पर आपको मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स तो एडिशनल सेटिंग्स पे किलिक करिए अब उपर आएगा यह कीबोर्ड एंड इन्पुट तो कीबोर्ड एंड इन्पुट पे किलिक करिए उसके बाद आएगा यह मैनेज कीबोर्ड तो मैनेज कीबोर्ड पे किलिक करिए अब उपर आएगा यह जी बोर्ड अगर आपका ये जी बोर्ड ओफ है बंद है तो यहाँ पर जी बोर्ड ओन करिए और ये जी बोर्ड ओन करने के बाद बैक आईए उसके बाद करंट की बोर्ड आएगा करंट की बोर्ड पर किलिक करिए अब करंट की बोर्ड में ये जी बोर्ड आएगा तो जी typing करने के लिए keyboard open करेंगे तो आपके keyboard में एक यह settings आएगा तो setting पर click करिए अब settings में आने के बाद आएगा यह voice typing तो इस पर click करिए उसके बाद आएगा use voice typing अगर आपका यह band है तो इसे on करिए तो यहाँ पर इसे on करने के बाद back आईए और अगर आप Hindi में Voice टाइपिंग करेंगे तो इस सेटिंग पे किलिक करके उपर Languages आएगा इस पे किलिक करिए Add Keyboard पे किलिक करिए Hindi आएगा Hindi पे किलिक करिए नीचे Done पे किलिक करिए अब Back आजाईए अब यहाँ पे आपके Keyboard में एक Voice टाइपिंग का Icon Add हो गया है यह Microphone का Icon Add हो गया है तो जब आपको Voice टाइपिंग करनी है तो इस पे किलिक करिए और उसके बाद जो आप बोलेंगे वो यहाँ पे टाइप हो जाएगा और अगर Hindi में टाइप करेंगे बोलकर तो नीचे Space बार पे 2-3 सेकंड टैप करिए Hindi आएगा Hindi पे किलिक करिए और Hindi पे किलिक करके जो आप इस पे Microphone पे किलिक करके बोलेंगे वो यहाँ पे Hindi में टाइप होगा और वापस English में करने के लिए इस पे 2-3 सेकंड टैप करिए Space बार पे उसके बाद English सेलेक्ट करिए और अब वापस English में टाइपिंग कर सकते हैं तो इस तरीके से उपर फोन में वोईस टाइपिंग करें अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें